salary account में cash हम जमा करा सकते हैं yes or no अगर हम करा सकते हैं तो income tax law के हिसाब से क्या limit है salary account में cash deposit करने की और withdrawal करने की दोस्तों आज की video पूरा detail में आपको समझाने जा रहा हूँ तो ये video specifically salary वाले लोगों के लिए होने वाली है और खासकर जिनका salary account है या फिर जिनका saving account है तो आपसे आशा करता हूँ कि वीडियो को आप पूरा देखेंगे और skip नहीं करेंगे नमस्कार मैं दीपक बैसल आपका स्वागत करता हूँ मारा YouTube चैनल पर दोस्तो चैनल पर हो तो वीडियो उसको like करें शेयर करें और मुझे motivate करने के लिए हमेशा के तरह चैनल को subscribe जरूर कर ले नीचे लाल वन उसको दवाए ताकि ऐसे वीडियो आपको time time पे मिलती रहे और बागी social मेरा platform पे आप हमें follow कर सकते हैं सबका link आपको description में मिल जाएगा click करके join कर लेना क्योंकि वहाँ पे आपको मिलती रहेंगी abates, finance और taxation दोस्तो यह question मुझे काफी पूछा गया कि sir मेरा salary account है तो मेरी salary की income के अलावा अगर मैं कुछ cash जमा कराना चाहता हूँ अपने salary account में या अपने saving account में तो क्या मैं करा सकता हूँ देखें दोस्तो income tax law के हिसाब से अगर आप अपने saving account के अंदर 10,00,00 का cash जमा कराते हैं या उससे जादा का कराते हैं एक पूरे financial year में अब यहाँ पर जो saving account है दोस्तो वो आपका एक भी हो सकता है वो आपके बहुत सारे saving account भी हो सकते हैं ऐसे अगर मैं एक salary person की बात करूँ तो उसका salary account एक भी हो सकता है उसके दो भी हो सकते हैं माला वो एक साल के अंदर उसमें पहले कहीं पर जॉब करी तो उसका एक account वहाँ पे था फिर उसमें दूसरी जॉब चेंज कर ली उसी साल में same financial year में तो उसका दूसरा salary account कुल गया तो देखते हैं तो उस साल उसमें दो salary account यूज कर लिए तो अगर मैं salary account की बात करूँ हैं saving account की बात करूँ तो आप अगर उसमें cash deposit करते हैं 10 लाग के बरावर उससे ज़ादा का एक साल के अंदर या फिर cash निकालते हैं 10 लाग के बरावर उससे ज़ादा का एक साल के अंदर तो दोस्तो इस सारी transaction को income tax department high value transaction कहता है basically होता क्या है सारे bank जो है न वो income tax department को आपका pen number report कर देते हैं basically जब भी आपने कोई high value transaction करी तो bank आपकी ये transaction को देखते हुए कि इस person ने इतना cash जमा करा दिया 10 लाग जमा करा दिये 20 लाग जमा करा दिये तो सारे banks को क्या करना पड़ता है form 61-A के अंदर जो SFT transaction इसके अंदर वो bank सारी notify करता है उसके अंदर 31 मही से पहले जब साल कतम होता है तो उसके आने वाली 31 मही से पहले जो है वो सारी के सारी SFT transaction specified financial transaction यह जिसको हम कहते हैं high value transaction bank उन सब को report कर देता है income tax department को अब accordingly income tax department वहाँ पर क्या check करेगा कि इस person की तो salary income है अब salary के अलावा इसके account में 10 लाग रुपे कहां से आई दोस्तों देखिए income tax department यह चीज़ को justify करने की कोशिश करता है कि अगर आपके salary account है आपके salary account से obviously salary income आप में दिखा रखिए है आपने ITR 1 भर रखिए ITR 2 भर रखिए अगर आपकी salary की income है इसके लावा आपका कुछ capital gain की income है यानि कि आपने कोई property बेची है share में कुछ trading करी है long term short term के अंदर तो आपने वह अपनी क्या करेगा वहाँ पर आपकी income tax return की processing करेगा उसको check करेगा और उसको अगर ये लगता है कि इसने जो cash जमा कराया मालो 15 लाख रुपे आपने cash जमा करा दिया और वो अपने ITR में अगर as an income आपने कहीं show नहीं करा यानि कि आपने ITR या तो आपको लीगल नोटिस बेज़के पूछेगा कि यह बताओ यह 15 लाख रुपे आपके पास आए कहां से तो गाइस यहां पर मुद्दा यह नहीं है कि आप अपने salary account में 10 लाख से जाधा का cash जमा नहीं कर सकते आप जमा चाहे तो 10 लाख कर सकते हो 20 लाख 30 लाख जितना मर्जी चाहे cash जमा करा सकते हो लेकिन कल को अगर inquiry होती है income tax department से तो उसकी justification आपको देनी पड़ेगी कि यह आपके पास cash आया कहां से और guys income tax law के हिसाब से आप अगर cash लेते हो अगर आप gift ले रहे हो अगर आपको gift मिल रहा है cash में 50,000 तक की जिसकी value है तो उस पे आपको कोई भी tax नहीं देना है वो आपक donation है relative की उसमें यह सारे लोग आते तो अगर आप relative से अपना cash ले रहे हैं तो उस case में आपको कोई समस्या नहीं है लेकिन दोस्तों उसमें भी आपको ध्यान लखना है कि 2,000,000 से जादा का cash आपको एक person ने एक दिन में receive नहीं करना है तो relative से भी limit है लेने की लेकिन अगर आ रहे हैं तो वहाँ भी दिक्कत नहीं है और इसको हम तो example से समझते हैं माले कि एक person है राम उसके father retire हो गयाते हैं उसके father को retirement में PF के उनके account में PF का पैसा मिलता है एक करोग रूपे अब उसके father ने क्या करा बैंक जाके 20 लाग रूपे cash withdraw कर लिया हाला कि देखा जाए तो उस 20 लाग रूपे अब उनके बेटे ने क्या करा वो सारा का सारा 20 लाग रूपे उठाके अपने saving account या अपने salary account में deposit कर दिया तो guys आप समझ सकते हैं यहाँ पर उसको क्या treat किया जाएगा यहाँ पर bank उसको high value transaction मानेगा अब accordingly बात आती है कि आप बोलो के sir इसके अंदर तो justification ह और वैसे justification तो है क्योंकि यहाँ पर source क्या है source उसके father यानि कि उसके relative ने उसको cash दिया है और as a gift दिया है तो दोस्तों इस case के अंदर पूरी justification involved है क्योंकि उसके जो father है उसको क्या मिला retirement में पैसा मिला fund मिला obviously वो भी क्या था उन्होंने proper tax दे कि अपनी salary के उपर proper tax पे करा उनकी income taxable थी वो ITR भी फाइल करते हैं उन्होंने cash withdraw कर लिया account से अपने बेटे को दे दिया तो यहाँ पर एक पूरी chain बन रही है और पूरी genuine source है तो government यही चेक करना चाहते है भी आपके पास जो cash है ना किसी illegal source से तो नहीं आया कहीं वो दो number का cash तो नहीं है तो इसी चीज को identify करने के लिए government cash की transaction को बड़ा ध्यान से देखती हैं कि आप अपने salary account में या saving account में cash जमा करा रहे हैं एक limit से ज़्यादा का तो उस cases के अंदर आपको income tax की तरफ से notice आ सकता है और guys अगर हम इसको ऐसे समझें कि मानलो आपके friend ने आपको एक लाग रुपे cash दे दिया penalty है section 269 ST कहता income tax का कि जिस person ने cash लिया उसके उपर 100% penalty है यानि कि अगर आपने 8 लाग रुपे लिये तो आपके उपर 8 लाग रुपे की penalty लग जाती है तो cash की transactions को आपको avoid करना है अगर आप लेते हो 50,000 तक का cash अपने एक friend से as a udhaar ले रहे हो कुछ भी ले रहे हो तो guys आप लोग का question होता है कि sir मैंने property बेज दी 50,000,000 रुपे की और उन्होंने क्या करा मुझे 25,000,000 तो white में दे दिये 25,000,000 रुपे black में दे दिये 25,000,000 रुपे का cash दे दिया अब मैंने क्या करा सर वो 25,000,000 रुपे अपने खाते में जाके जमा करा दिये yes तो ये आपने बहुत person की penalty लग जाती है तो इस case में आपको गलती ये नहीं कर नहीं आप कहो कि sir मुझे तो पता ही नहीं था मैं उसने तो मुझे cash दे दिया मैंने खाते में जमा करा दिये और मैं ये कह दूँ हां देखो इसने मुझे cash दिया है आपके पास source हो है क्योंकि आपके पास कहां से cash आ आप पड़ेगा विड्रॉल के case में आपके मने में question हो सकता है कि sir मालो मेरे account में salary account नहीं उसमें मेरे 20 लाग रुपे मेरी saving पड़ी है और मैंने cash निकाल लिया 10-14 लाग रुपे तो हाला कि income tax department आपको कुछ बोलेगा नहीं वो यह नहीं कहेगा कि आपने high value transaction करते दो टेक् परवाय करने के लिए आपकी आईटर की processing करने के लिए आपसे पूछना चारा है कि मुझे आप बता दो कि आपने 12 लाग रुपे cash निकाला है उसका क्या यूज करा है तो यह आपने ध्यान रहे हैं और खासकर वो लोग जिस टाइम पर जो लोगों ने अपना cash निकाला है और अपनी property purchase करिये जोगों मैंने बहुत सारे ऐसे practical cases देखे हैं कि एक person ने let's suppose September के अंदर एक property खरी दी अब उसी time पे उसी वहीने में उसने 20 लाग रुपे cash भी withdraw करा तो आप समझ सकते कि income tax department की तरफ से क्या एक thinking रहेगी कि इस person ने property खरी दिया है और cash भी निकाला इसका म वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर इस वीडियो दे आपको कुछ ना कुछ एक solution मिलाएं तो प्लीज वीडियो को like करें शेयर करें और मुझे motivate करें चाल को subscribe जरूर कर ले नीचे लाटमस को दबाएं ताकि ऐसा ही वीडियो आपको time time पे मिलती रहें तो मिलते है next session में thank you